गुड मॉर्निंग। तो चलिए आज हम आप आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हमने पिछले लेक्चर में 1.3 एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चंस किए थे, आज उसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो आज हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, find the product using suitable properties. अब अगर मैं देखूं कि ये सूटेबल प्रॉपर्टीज़ कौन सी हैं, अगर आपको याद हो तो हमने प्रॉपर्टीज़ की थी कि distributive property या associative property क्या थी, वहाँ पे हमने की थी ए इंटू ए, अच्छे से लिख लेती हूँ तो ये लीजिए, ए इंटू बी इंटू सी, ये associative property थी। क्या थी? ए इंटू बी, ठीक है, इंटू सी, यही थी associative property. या distributive property थी, वो क्या थी? A into B plus C is equals to A into B plus A into C, यही थी। तो यहाँ पे अब हमने ये प्रॉपर्टीज़ लगा के सॉल्व करना है। जैसे पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में अगर मैं देखूं तो कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, ये वाली प्रॉपर्टी लग रही है, क्या है? ए इंटू बी ये रहा, प्लस ए इंटू सी ये रहा। तो अब इसका आंसर मैं ये लिखूंगी A into B plus C. तो क्या आ गया इसमें, अब ए कौन सा है, 48 है, तो माइनस फोर्टी एट बाहर इंटू बी क्या है, 26 प्लस सी क्या है, माइनस थर्टी सिक्स, यही हो गया। ए दोनों में कॉमन है, ठीक है, तो यहाँ पे हम अच्छे से लिखते हैं, ये भी ए है, ये भी ए है, ये बी हो गया और ये सी हो गया, तो ये आ गया ऐसे। तो कितना आंसर है, माइनस फोर्टी एट, पहले ब्रैकेट को सॉल्व करूँगी तो कितना है, twenty six plus minus minus, ठीक है, तो ये आ गया। अब दोनों के सेम अलग अलग निशान है तो माइनस करूँगी तो कितना आएगा, minus forty eight into thirty six में से ट्वेंटी सिक्स माइनस के टेन, निशान बड़ी रकम का। अब ये क्या आ गया, माइनस माइनस प्लस, फोर्टी एट को वन से multiply किया, फोर्टी एट, पीछे कितनी जीरोस, वन, तो ये आंसर आ गया, ठीक है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे ये है eight into fifty three into one twenty five, तो बी क्वेश्चन मेरे पास एट इंटू फिफ्टी थ्री इंटू क्या है, minus one twenty five, minus one twenty five. अब इसको सॉल्व करने का क्या तरीका है, देखिए मैथ्स में वो कहता कि आप ना इजी कर सकते हो, कैसे, जैसे वन ट्वेंटी फाइव है, अब वन ट्वेंटी फाइव को जैसे एट, जैसे मैं यहाँ पे देखूँ तो अगर मैं एक बार ये देखूँ, अब एट को अगर मैं वन ट्वेंटी फाइव से multiply करूँ तो पीछे ज़ीरोज़ आ जाएगा, क्योंकि फाइव से multiply करने पर या तो ज़ीरो आता है या फाइव आता है, और एट को multiply करूँगी तो पीछे ज़ीरोज़ आ जाएगा।
तो वो कहता है multiply करने का क्या इजी तरीका है कि आप कोई भी दो रकमें ढूंढ लो जिनको multiply करने पर ज़ीरो आएगा, या उस रकम को तोड़ लो, जैसे 125 को हम तोड़ के हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे और बड़ा हो जाएगा तो एट को 125 से multiply किया कितना आ गया, थाउजेंड। करके देख लें एक बार, 125 को एट से, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर टू एट टू का सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी, एट वन ज़ा एट और टू टेन थाउजेंड। तो निशान अब प्लस माइनस, ये यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, प्लस माइनस माइनस। अब बच गया फिफ्टी थ्री, तो फिफ्टी थ्री वैसे क्या वैसे ही। अब फिफ्टी थ्री को इससे multiply करना तो बहुत ईजी है, फिफ्टी थ्री को वन से multiply किया फिफ्टी थ्री, पीछे कितनी ज़ीरोज़ आएंगी, वन टू थ्री, तो तीन ज़ीरोज़। अब माइनस प्लस माइनस, तो ये आंसर आ गया, ठीक है। तो चलिए अब और क्वेश्चन कर लेते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब ये भी, ये भी सेम ही है, ठीक है। जैसे यहाँ पे ट्वेंटी फाइव को अगर आप फोर से multiply करोगे तो हंड्रेड, तो इजीली हो जाएगा। अब मैं आपको ये सिखाती हूँ, इसमें जो मैंने अभी मेथड बताया था तोड़ के लिखना वो है, क्या है, माइनस डी पार्ट है, minus forty one into one hundred two है, यही है ना। तो देखिए अब चाहे आप फोर्टी वन को तोड़ लो चाहे वन हंड्रेड टू को, मैं वन हंड्रेड टू, टू को तोड़ूंगी कैसे, ज़ीरोज़ वाली नज़दीक के रकम लिखना है, जैसे वन फोर्टी वन को वैसे ही। अब वन हंड्रेड टू को मैं हंड्रेड प्लस टू लिख सकती हूँ, अगर हम सौ में दो ऐड करेंगे तो एक सौ दो ही बनेगा ना, तो वही लिखा। अब इसको सबसे पहले मैंने क्या किया, मैं अगर चेंज कर लूँ कलर तो, अब इसको सबसे पहले इससे multiply करूँगी तो फोर्टी वन वन ज़ा फोर्टी वन, कितनी ज़ीरोज़ दो, ये माइनस वैसे का वैसे। अब उसके बाद माइनस को प्लस से multiply किया, माइनस प्लस माइनस, फोर्टी वन को टू से multiply किया तो एट्टी फोर, ये तो एट्टी टू हो गया, ये तो इजी है। अब दोनों के सेम निशान है तो ऐड करूँगी, कितना हो गया फोर्टी वन हंड्रेड में इक्यालीस सौ में एट्टी टू ऐड किया तो फोर्टी वन एट्टी टू, निशान बड़ी रकम का, तो ये आंसर आ गया, ठीक है। तो चलिए अब अगला देखते हैं। तो इस तरह हम दो तरीके हैं, या तो प्रॉपर्टीज़ लगाइए जैसे ये प्रॉपर्टीज़ हैं, या आप उसको वो दो रकमें ढूंढ लीजिए, पहले उनको multiply कर लीजिए जिनको multiply करने पर ज़ीरोज़ आती है, या फिर तोड़ के, ठीक है। अब जैसे मैं ई क्वेश्चन देखूँ तो ई भी पहले जैसे है A into B plus A into C, तो इस पर भी ये लग रहा है, ठीक है, तो A into B plus C आ जाएगा। अब हम करते हैं F, seven into fifty minus two, देखिए तो वैसा ही है सेम, ठीक है, सेवन इंटू फिफ्टी माइनस टू, तो वैसे ही है A into B minus C है, आपको वो तो A into B minus C किसके बराबर था, A into B minus A into C. जैसे ये प्लस वाला फॉर्मूला है मेरे पास, जैसे ये प्लस वाला फॉर्मूला है वो माइनस वाला फॉर्मूला। तो अब यहाँ पे वैसे ए क्या है सेवन, बी क्या है फिफ्टी, सी क्या है टू, तो सेवन को फिफ्टी से multiply करना है, फिर माइनस सेवन को टू से multiply करना है। नहीं तो फिफ्टी में से टू गए, फोर्टी एट को सेवन से multiply करना मुश्किल है ना, तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, पीछे एक ज़ीरो, माइनस सेवन टू का फोर्टीन। अब तीन सौ पचास में चौदह माइनस करने हैं तो मुश्किल लगता है, तो पहले तीन सौ पचास में से दस माइनस कर लीजिए, कितना हो गया तीन सौ चालीस। अब तीन सौ चालीस में और कितने माइनस करने हैं चार, तो कितना हो गया तीन सौ छत्तीस, तो ये आंसर आ गया। ठीक है, तो इस तरह चीज़ों को जैसे तोड़ तोड़ के काम करना, अगर प्लस करना है तो तोड़ तोड़ के, माइनस करना है तो तोड़ तोड़ के, multiply करना है तो तोड़ तोड़ के। अब आगे ये क्वेश्चंस, तो अब ये जैसे अब ट्वेंटी नाइन है, ट्वेंटी नाइन को हम थर्टी माइनस वन लिख सकते हैं, या तो इस तरह आप तोड़ तोड़ के कर सकते हो। ठीक है, अब ये एक एच क्वेश्चन मैं कर देती हूँ, minus fifty seven into minus nineteen, minus H question है। ठीक है, तो ये एक बार ये है minus fifty seven into minus nineteen plus आगे कौन सा है minus fifty seven into minus nineteen plus fifty seven, तो ये है आगे प्लस फिफ्टी सेवन। ठीक है, अब देखो fifty seven fifty seven common है ना, तो मैंने कॉमन निकाल लिया। ठीक है, तो अब फिफ्टी सेवन यहाँ से इस रकम से फिफ्टी सेवन निकल गया, तो क्या बच गया नाइनटीन, और ये माइनस माइनस क्या हो गए प्लस, प्लस यहाँ पे फिफ्टी सेवन था, ये तो बाहर निकल गया, तो कितना बच गया वन। डिवाइड करना है फिफ्टी सेवन को इस फिफ्टी सेवन से जब हम डिवाइड करेंगे तो फिफ्टी सेवन वन ज़ा फिफ्टी सेवन होता है ना, तो इसीलिए आंसर हमने क्या लिखा वन। अब नाइनटीन प्लस वन ट्वेंटी, तो फिफ्टी सेवन को ट्वेंटी से multiply किया। अब ज़ीरो जितनी है इस रकम में वैसे की वैसे लगा दी। फिफ्टी सेवन को टू से multiply किया तो कितना आ गया सेवन टू का फोर्टीन, वन टू फाइव ज़ा टेन और वन इलेवन, तो आंसर कितना आ गया इलेवन हंड्रेड फोर्टी। आप वैसे इसको multiply करो पहले फिफ्टी सेवन को नाइनटीन से, फिर जो आंसर आएगा उसमें ये सतवंजा और जोड़ो, तो कितना मुश्किल है और कितना लेंथी है, ये मिनटों मिनटी हो गया। तो अल्टीमेटली हमने देखा कि प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से हम उसी मुश्किल वाली multiply या गुना को कितने आसान तरीके से कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब हमारा सिक्स क्वेश्चन है, क्या कहता है, कहता a certain freezing process requires that room temperature be lowered from forty degree at the rate of five degree. कहता एक कमरा है जिसमें चालीस डिग्री टेम्परेचर है, ठीक है, कहता हर घंटे एवरी आवर, कहता जैसे जैसे टाइम बीतता गया हर घंटे बाद पाँच डिग्री कम होता गया। मतलब जी अगर इस वक्त चालीस डिग्री है तो अगले घंटे बाद कितना रह गया, पाँच डिग्री कम हो गया तो कितना रह गया पैंतीस डिग्री। फिर उससे दो घंटे बाद कितना रह गया, अगले घंटे कितना रह गया तीस डिग्री। तो इसका मतलब चालीस डिग्री से दो घंटे बाद कितना रह गया तीस डिग्री।
तो कहता what will be the room temperature ten hours after the process begins, दस घंटे बाद उसका टेम्परेचर कितना होगा। तो अगर हम देखें तो दस घंटे बाद, तो आफ्टर वन आवर अगर मैं लिखूं कि एक घंटे बाद कितना हो गया, after one hour forty minus five, five degree कम हो रहा है ना, तो थर्टी फाइव डिग्री है ना। तो हमने आफ्टर टेन आवर्स देखना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले फाइव को टेन से multiply करेंगे, फिफ्टी डिग्री है ना। अब फोर्टी में से फिफ्टी डिग्री माइनस करेंगे तो दोनों के साइन अगर मैं देखूं तो यहाँ पे अब कोई साइन नहीं, तो किसका डालूंगी प्लस। अब ये दोनों साइन अलग अलग है तो माइनस करूंगी, पचास में से चालीस गए दस डिग्री सेल्सियस, निशान कौन सी रकम का, बड़ी का, तो पचास बड़ी है उसका निशान माइनस। मतलब अगर इस वक्त चालीस है तो दस घंटे बाद उसी कमरे का कितना टेम्परेचर होगा, माइनस दस डिग्री। क्यों, हर घंटे पाँच पाँच डिग्री कम होता गया, तो चालीस से पहले पैंतीस, फिर तीस, फिर पच्चीस, इस तरह दस घंटों बाद पचास डिग्री कम होगा, तो चालीस में से पचास गए माइनस दस डिग्री, ठीक है। आई ना बात समझ में, झट से समझ आ जाती है। तो चलिए आगे देखते हैं, ये भी बहुत ईजी और बहुत मज़ेदार है। कहता है इन क्लास टेस्ट कंटेनिंग दस क्वेश्चन है, कहता है दस क्वेश्चन है किसी टेस्ट में, ठीक है। हर सही आंसर के आपको पचास क्वेश्चन नंबर मिलने हैं, पाँच नंबर। दस क्वेश्चनों में से जितने क्वेश्चन सही होंगे हर क्वेश्चन के पाँच नंबर मिलेंगे, और अगर गलत हो गए तो आपको माइनस दो नंबर आपके कट कर दिए जाएंगे। मतलब अगर आपने एक क्वेश्चन सही किया तो पाँच नंबर, अगर एक क्वेश्चन गलत किया तो दो नंबर कट जाएंगे आपके, ठीक है। और अगर कोई क्वेश्चन नहीं अटैम्प्ट किया तो उसका क्या आ गया आंसर, ज़ीरो, ठीक है। कहता पहला पार्ट है, कहता मोहन गेट्स फोर करेक्ट। अब मोहन ने चार सही किए हैं तो कर, मोहन करेक्ट आंसर के मार्क्स कितने हुए हैं, करेक्ट मार्क्स क्वेश्चन मार्क्स है ना, तो करेक्ट क्वेश्चन मार्क्स कितने हो गए, चार सही किए हैं तो च-, हर, अ, सही के कितने नंबर है, पाँच, तो टोटल उसने कितने आ गए, ट्वेंटी। एंड सिक्स इनकरेक्ट, और छः इनकरेक्ट हैं तो इनकरेक्ट कितने हो गए, सिक्स, तो ये आ गया सिक्स इंटू छः इनकरेक्ट हैं तो हर, अ, इनकरेक्ट के कितने मार्क्स कम होने हैं, माइनस टू, तो ये माइनस कर दिया, सिक्स टू का ट्वेल्व माइनस बारह, ठीक है। तो इसका मतलब अब बीस में से बारह गए, ठीक है, तो उसका स्कोर कितना होगा ये देखना है, तो बीस में से बारह माइनस के तो कितना रह गया, इसका मतलब उसका स्कोर कितना हो गया आठ, मतलब बीस नंबर उसके सही, बारह नंबर उसके और कट गए, तो बीस में से बारह गए, आठ नंबर उस बच्चे के आए, ठीक है।
तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। कहता Reshma gets five correct answers, कहता अब रेशमा ने पाँच करेक्ट आंसर दिए तो हर के कितने नंबर है? पाँच। तो इसका मतलब सेकंड पार्ट रेशमा ने, रेशमा करेक्ट आंसर्स मार्क्स, ठीक है, तो पाँच सही दिए हैं, हर के पाँच नंबर है, तो टोटल उसने कितने लिए? पच्चीस, ठीक है। अब रॉन्ग के कितने उसके कम हुए हैं ये देखने हैं। तो कहता उसके पाँच ही इनकरेक्ट है, मतलब पाँच ही इनकरेक्ट है, तो हर के कितने कटने हैं? माइनस दो, तो इसका मतलब माइनस दस हो गए, तो उसका स्कोर कितना हुआ, हर स्कोर कितना हो गया? पच्चीस माइनस दस, तो इसका मतलब पंद्रह नंबर उसके स्कोर बन, ठीक है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अब उसी का तीसरा पार्ट देखते हैं, क्या कहता है। कहता Heena gets two correct, Heena ने अब दो सही और पाँच इनकरेक्ट आंसर्स दिए हैं, ठीक है। हीना ने, Heena sorry Heena correct answers mark, ठीक है, तो कहता कितने आए? पाँच उसने सही दिए, हर के पाँच थे पच्चीस, ठीक है, यही था ना कि एक बार दोबारा, हाँ दो सही पाँच इनकरेक्ट है, सॉरी, ठीक है, तो यहाँ पे हम गलत हो गया, दो सही है तो दो सही है तो इसका मतलब two into five ten marks आए और पाँच इनकरेक्ट है, इनकरेक्ट कितने हैं? पाँच है, तो इसका मतलब पाँच को माइनस टू से किया माइनस टेन, यही हो गया। अब आगे क्या कहते हैं, हमने इतना हिस्सा तो कर लिया। Out of seven question she attempts, और उसने जो अटैम्प्ट ही नहीं किया उसके तो ज़ीरो मार्क है, मतलब ना ही कुछ बढ़ना है ना ही कुछ कमन है। अब उसके स्कोर बताने हैं, तो कहता है कितने स्कोर हो गए, तो टोटल स्कोर कितने हो गए? टेन माइनस टेन, तो आंसर ज़ीरो स्कोर आया। कैसे? हीना ने दो सही जवाब दिए, हर सही जवाब के पाँच नंबर हैं तो टोटल उसके दस नंबर हो गए, और उसने पाँच गलत जवाब दिए और हर गलत जवाब के दो नंबर कम होने हैं, ठीक है, तो इसका मतलब उसके दस नंबर कम हो गए, तो दस ही हुए थे, दस उसमें से कम हो गए तो आंसर ज़ीरो रह गया, ठीक है। तो ये मज़ेदार क्वेश्चंस है जो आपको इंटरेस्टिंग भी बनाते हैं पढ़ने के लिए और वैसे भी मज़ा आता है। तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। कहता है cement company earns a profit of rupees eight per bag white cement and a loss of five rupees per bag of grey cement. कहते हैं एक कंपनी ने जब वाइट सीमेंट का जो बैग होता है, बोरी कहते हैं, बेचा तो उसे आठ रुपये प्रॉफिट हुआ, लाभ हुआ, और जब ग्रे सीमेंट का उसने बोरी बेची तो उसको पाँच रुपये नुकसान हुआ।
कहता कंपनी ने तीन हज़ार बैग वाइट सीमेंट के बेचे और पाँच हज़ार बोरी हैं ग्रे सीमेंट की, तो उसको प्रॉफिट हुआ कि लॉस। तो पहले वाइट बैग का अगर हम देखें, ए पार्ट है, तो वाइट बैग उसने कितने बेचे हैं, तीन हज़ार बैग, ठीक है। हर बैग के मगर उसको कितने पैसे बचते रहे, आठ रुपये। तो इसका मतलब तीन हज़ार के मगर कितने बचे, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, पीछे कितनी जीरोज़, वन टू थ्री, तो चौबीस हज़ार रुपये के उसने वाइट बैग भेजे, यही हो गया। अब ग्रे सीमेंट की बात करें तो ग्रे बैग कितने हो गए, उसने कितने बेचे, पाँच हज़ार, और हर ग्रे बैग के मगर उसको लॉस, नुकसान कितना हुआ, पाँच रुपये का, ठीक है। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो पच्चीस हज़ार रुपये का उसको हुआ, है ना, यही बात है। हमारे पास पच्चीस हज़ार रुपये का उसको क्या हो गया, नुकसान हो गया। तो मैं एक बार अच्छे से, तो ये लीजिए, ठीक है। आप कहते हो उसको प्रॉफिट हुआ कि लॉस, तो हज़ार रुपये का लॉस हो गया, उसने चौबीस हज़ार रुपये की कमाई की, पच्चीस हज़ार का नुकसान हो गया, तो लॉस हुआ कितने का, क्योंकि ग्रे बैग वाली रकम बड़ी है, वाइट बैग वाली छोटी है, और ग्रे बैग में उसको क्या हुआ था, नुकसान, लॉस हुआ था। तो पच्चीस हज़ार माइनस चौबीस हज़ार, तो उसको हज़ार रुपये का क्या हो गया, लॉस हो गया, ठीक है। अब आगे कहता what is the number of white cement bags it must sell to have neither profit nor loss if number of grey bag sold is sixty four hundred. कहता वाइट सीमेंट के वो कितने बैग, कितनी बोरियाँ बेचेगा ताकि उसको ना ही नुकसान हो और ना ही प्रॉफिट हो, अगर ग्रे बैग्स की उसने कितने बोरियाँ बेची हो, चौवन सौ, ठीक है। तो क्या करेंगे, कहता अब ग्रे बैग की उसने सिक्सटी फोर हंड्रेड बैग्स बेची है ना, हर बैग के मगर उसको नुकसान कितना हुआ है अगर मैं देखूँ तो, तो हर बैग के मगर उसको पाँच रुपये नुकसान हुआ है, ठीक है। तो इसको मैं पाँच से multiply करूँगी, कितना हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ज़ीरो टू पर सिक्स फाइव जा थर्टी, बत्तीस हज़ार रुपये उसको हुआ नुकसान, ठीक है। तो अब मैंने देखना है कि उसको जो वाइट बैग है उसके आठ रुपये है, तो इसका मतलब हर वाइट बैग के मगर अब हमने देखना है कि कितनी आएगी, यहाँ पे हमने ये देखना है कि इसका मुझे कितना, कितना नंबर आएगा। तो बत्तीस हज़ार को मैं अगर आठ से multiply कर दूँ तो कितना हो गया, चार हज़ार बैग हो गया। तो इसका मतलब चार बत्तीस हज़ार को, तो ये देखिए अब बत्तीस हज़ार चाहिए ना हमें, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पे चाहिए बत्तीस हज़ार रुपये, तो कैसे लिखेंगे, x into eight is equals to बत्तीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो एक्स इज इक्वल्स टू बत्तीस हज़ार डिवाइडेड बाय एट, तो एट वन ज़ा एट, एट फोर ज़ा थर्टी टू, यही आ गया, ठीक है। पीछे कितनी ज़ीरोस, चार हज़ार, तो चार हज़ार बैग बेचने पड़ेंगे। देखिए मैं समझाती हूँ, ग्रे बैग कहता उसे बत्तीस हज़ार रुपये के पड़े हैं, ठीक है, नुकसान बत्तीस हज़ार रुपये का हो गया। अब हमें लाभ भी बत्तीस हज़ार रुपये का चाहिए ताकि ना ही हमें नुकसान हो और ना ही कोई वो लाभ हो, ठीक है। तो इसका मतलब हमने वाइट बैग कितने बेचने हैं, हर बैग के मगर उसको आठ रुपये बचते हैं वाइट में, है ना। तो इसका हम अगर अगर हम बत्तीस हज़ार को आठ से डिवाइड कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हमें कितने वाइट बैग बेचने हैं। तो चार हज़ार बने, चार को आठ से multiply करेंगे बत्तीस हज़ार हो गए। तो इसका मतलब बत्तीस हज़ार वाइट बैग कब बनेंगे, वाइट बैग को बेचने पर बत्तीस हज़ार प्रॉफिट कब होगा, जब हम कितने बैग बेचेंगे, चार हज़ार बैग, ठीक है। ये तो वैसे मुँह जुबानी भी ऑरली भी हो ही जाता है। तो चलिए अब अगला देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, थैंक गॉड लास्ट क्वेश्चन है, पर मज़ा बहुत आता है इन क्वेश्चंस को, ये आपकी माइंड शार्प करते हैं, ठीक है। तो क्या है क्वेश्चन देखते हैं, इसका कलर चेंज कर जाते हैं। कहता है replace the blank with an integer to make it a true statement. अब हमने ये जो फिलिंग द ब्लैंक्स भरनी है, कहता पहले ट्वेंटी सेवन है, थ्री को किससे multiply करूं ट्वेंटी सेवन आएगा, नाइन से, यही है, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। पर अब देखने वाले और सोचने वाली क्या बात है, यहाँ पे क्या है माइनस, यहाँ पे क्या है प्लस। तो अब यहाँ पे मैं कौन सा साइन लगाऊं कि दोनों के multiply करके प्लस बन जाए, तो क्या होता है माइनस माइनस प्लस होता है, प्लस प्लस ये भी प्लस होता है, प्लस माइनस माइनस होता है। तो इसका मतलब अगर यहाँ माइनस है तो यहाँ पे भी मुझे माइनस चाहिए, तभी माइनस माइनस प्लस होगा, है ना। अगला देखते हैं, कहता फाइव को किससे multiply करूँ थर्टी फाइव आएगा, तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव। अब यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे हमने लगाना है साइन सेवन के आगे, आंसर माइनस आ रहा है, तो माइनस कब आता है, जब प्लस के साथ माइनस का साइन हो, तो यहाँ पे भी क्या लगेगा माइनस। अब यहाँ पे आ जाइए, कहता है एट को मैं किससे multiply करूँ आंसर थर्टी फिफ्टी सिक्स आएगा, तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है ना। लेकिन अब सेवन के आगे साइन कौन सा चाहिए, आंसर में माइनस है तो कब आता है प्लस माइनस, तो सेवन का निशान प्लस का ही चाहिए। अब यहाँ पे आ जाइए, कहता किसको ट्वेल्व से multiply करूँ आंसर वन थर्टी टू आए इलेवन, इलेवन को आप ट्वेल्व से multiply कीजिए, मैं करके दिखा देती हूँ। वन टू ज़ा टू, वन वन ज़ा वन, फिर वन टू ज़ा टू, वन वन ज़ा वन, तो टू टू और plus one three one, one thirty two हो गया। अब बात आ गई साइन की, आ, आंसर का साइन कौन सा है यहाँ पे प्लस है, तो प्लस कब आता है, या तो दोनों प्लस हो या दोनों माइनस हो। अब इसका निशान माइनस का है जो हमें रकम दी हुई है, तो इसका मतलब एक ग्यारह का भी निशान कौन सा चाहिए, माइनस का हो गया। तो इसके साथ ही हमारी वन पॉइंट थ्री एक्सरसाइज क्या हो गई, ख़त्म, ठीक है। अब आपने देखा कि बहुत ही ईजिली हम प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से कैसे हम multiply को ईजिली कर सकते हैं। तीन तरीके हैं multiply को इजी करने के, या तो प्रॉपर्टीज़ लगाइए, या उस टर्म्स को छोटा कर लीजिए, या उनको ऐसे पेयरिंग कीजिए, ऐसे जोड़े बनाइए कि multiply करके आंसर ज़ीरो बन जाए, ठीक है, क्योंकि ज़ीरोज़ के साथ multiply करना बहुत ईजी है, ठीक है।
I am sure आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और समझ भी आ गया होगा। अब आपने क्या करना है, आपने इस चैनल को SUBSCRIBE करना है और प्लीज़ इस वीडियो को SHARE कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you, have a nice day.